मेरे पास आप सबके लिए एक आइडिया है। इस बार बिजली का बिल पे करने की कोई जरूरत नहीं है, हमने खुद नहीं करा। अब चुनाव से पहले कहां ही कनेक्शन काटेंगे, क्योंकि काटने के काम की शुरुआत होती है चुनाव के बाद। भैया हो गए क्या? सबका कटेगा। Now let's talk about the state जिसने हमें बार बार सिखाया है कि बॉलीवुड वालों का आपकी कम्युनिटी और वहां की स्टोरीज को ना रिप्रेजेंट करना might not be such a bad thing.
ਮੇਰੀ ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਰਸੋਂ ਦਾ ਸਾਗ।
जी हाँ, Punjab, the land of five rivers, India's bread basket and home to iconic characters in Bollywood, जिनके पास डेप्थ हो या ना हो लेकिन एक बैकग्राउंड म्यूजिक जरूर होता है। अब Punjab में 20 तारीख को पोलिंग हो रही है एंड अगर आपको लगता है कि वहां पे लोग जनरेटर की आवाज के आगे भी भंगड़ा कर लेते हैं विदाउट नशे, विद नशे तो I can relate, sorry understand, तो आप अकेले नहीं हैं। And thanks to Bollywood I am sure आपके जैसे गधों की तादाद और भी बढ़ रही होगी। लेकिन एक और चीज जो बढ़ रही है वो है Punjab Elections में करोड़पति नेताओं और क्रिमिनल कैंडिडेट्स का नंबर। जी हाँ, 2017 Elections में सिर्फ 9% कैंडिडेट्स में क्रिमिनल केसेस थे और अब वो नंबर बढ़ के हो गया है 25%। और जहां तक एसेट्स की बात है, 2017 Elections में 37% नेता करोड़पति थे और वो नंबर भी अब बढ़ के हो गया है 42%। और जहां करोड़पति नेताओं के नंबर बढ़ रहे हैं, वही नंबर गिर रहे हैं पढ़े लिखे नेताओं के। 1316 कैंडिडेट्स में से 765 ने अपनी पढ़ाई करी है सिर्फ अप टू क्लास 12। ऑनेस्टली मेरे को लगता है करोड़पति होना या क्रिमिनल होने में से एक चीज को तो मिनिमम रिक्वायरमेंट घोषित कर देना चाहिए चुनाव लड़ने के लिए, because this is the only cut off that our politicians will ever be able to clear. हमारे देश में नेताओं को हीरो बनने का बहुत शौक है और वो इसलिए नहीं क्योंकि पब्लिक को हीरो वर्शिप में बहुत मजा आता है, बल्कि इसलिए क्योंकि जब भी कोई नेता हीरो बनता है तो उसकी फोटो छपती है पार्टी के पोस्टर में। और ये नेताओं का फोटो पार्टी के पोस्टर में छपना बिल्कुल अपने शादी के कार्ड जैसा ही है। जैसे कुछ रिश्तेदार नाराज हो जाते हैं कि शादी के कार्ड में उनका नाम नहीं छपा, वैसे ही बड़े बड़े नेता भी नाराज हो जाते हैं कि पार्टी के पोस्टर में उनका फोटो नहीं छपा। मतलब जितना बड़ा फोटो उतना बड़ी आपकी इनसिक्योरिटी। लेकिन Punjab में Ludhiana based amateur singer Mukhwinder Singh ये सब पेटी पॉलिटिक्स से अलग है, क्योंकि जब अमित शाह की लुधियाना वाली रैली में उनका फोटो छपा बीजेपी के पोस्टर में तो लोगों ने उन्हें फोन कर करके इतना कॉन्ग्रेचुलेट किया कि वो परेशान हो गए। और वो इसलिए नहीं क्योंकि उनकी इंटरनेशनल रोमिंग लग रही थी, बल्कि इसलिए क्योंकि उन्होंने बीजेपी ज्वाइन ही नहीं की थी। तो हुआ ये था कि वो अपना फर्स्ट नेम शेयर करते हैं बीजेपी के एक एक्चुअल कैंडिडेट मुखविंदर सिंह महल से, और जब बीजेपी का कार्यकर्ता जो ये पोस्टर छपवा रहा था उसको मुखविंदर सिंह महल का फोटो नहीं मिला तो उसने इंटरनेट पे सर्च किया और वहां सबसे पहले ये समवॉट पॉपुलर सिंगर मुखविंदर सिंह का फोटो आ गया तो उसने यही चिपका दिया।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
चलो प्रिंटिंग मिस्टेक तक तो ठीक था, लेकिन पूरी रैली में ही ये पोस्टर कैसे लगा रह गया? कोई कार्यकर्ता, नेता, मतलब किसी ने नोटिस नहीं किया।
नहीं।
I am happy कोई मोहनदास करमचंद गांधी नाम के कैंडिडेट ने बीजेपी ज्वाइन नहीं की, वरना ये अपने पोस्टर में गांधी जी का ही फोटो छपवा देते। क्या यही है मोदी जी का?
ਨਵਾਂ
नवा पंजाब।
UP में गजरौला के एक पोलिंग स्टेशन में 20 मिनट तक गायब हो गए प्रिसाइडिंग ऑफिसर इकराम नकवी, जिसके बाद वहां पे बहुत टेंशन हो गई। एंड नॉट बिकॉज UP में जब भी कोई मुस्लिम गायब होता है तो उसके वापस आने के चांसेस उतने ही होते हैं जितने आपके खोए हुए बचपन के।
बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा।
बट वहां पे बहुत तनाव हो गया क्योंकि presiding officer is actually the most important person in a booth. Think of them like a shopkeeper जिसकी दुकान पे आप लाइन में खड़े हैं लेकिन वो खुद ही गायब है, एज इफ वो इकराम नकवी नहीं देश का विकास हो।
The sheer suddenness of the move.
अब इकराम के गायब होने के बाद लाइन में लगे वोटर्स ने इसकी सूचना दी ऑफिसर्स को, जिसके बाद वहां पे सर्च ऑपरेशन शुरू हुआ। उनको इधर उधर ढूंढा गया, Ikram Ikram are you there, please reply, Iku.
कहां है? कहां छिपा हुआ है?
लेकिन 20 मिनट बाद कुछ ऐसा हुआ कि कोई स्क्रिप्ट भी नहीं कर सकता था। इकराम वापस आ गए जिंदा। लेकिन जब वो वापस आए तो वो अकेले नहीं थे, उनके हाथ में था चाय का ग्लास, क्योंकि एक्चुअली वो चाय पीने चले गए थे। Divided by religion united by चाय। लेकिन बोरिंग अधिकारियों को ये कौन समझाए। जिसके बाद लाइन में लगे वोटर्स ने भी बताया कि वो कभी सिगरेट और कभी गुटखा खाने चले जाते थे। मेरे को ये समझ नहीं आ रहा है गुटखा खाने के लिए बाहर जाने की क्या जरूरत थी, सुट्टा भी ट्रेन की तरह बाथरूम में मारो। और ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि वो कभी गुटखा खाने चले जाते थे, कभी सुट्टा मारने चले जाते थे, ये चीज सर्च ऑपरेशन से पहले नहीं बतानी चाहिए थी लोगों को। ये क्यों चीजें छुपा रहे हैं? Who do they think they are? UP police.
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
देखिए, देश में जगह जगह पोलिंग बूथ्स को नई नवेली दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। अब जाहिर सी बात है, अगर पोलिंग बूथ्स को दुल्हन बनाया जा रहा है तो हमारे दूल्हे कैसे पीछे रह सकते हैं। और आज हम आपको मिलाएंगे ऐसे ही कुछ इलेक्शन वाले दूल्हों से, क्योंकि शादी हो या चुनाव, दोनों में गधे घोड़ों से ज्यादा होते हैं।
अब जाएंगे जी, बारात लेके जाएंगे। अब पहले मतदान, उसके बाद बहू, उसके बाद सब काम।
कौन सा काम, कौन से कामों की बातें हो रही है ये? खुद को पता है क्या बोल रहे हो?
हाँ जी, कहा सबसे पहले वोट, उसके बाद आगे का काम।
अबे भाई कौन सा आगे का काम बताओ ना, इतने जिम्मेदार नागरिक बने घूम रहे हो। वैसे दूल्हा उतावला इतना है कि पगड़ी लेने भी दोबारा घर ना जाना पड़े, इसलिए सुबह से ही पहन के घूम रहा है। और इसकी स्माइल देख के तो लग रहा है रात को ही पहन के सो गया होगा। एंड दुल्हन का पता नहीं, लेकिन डायलॉग एकदम रेडी है।
पहले मतदान, उसके बाद बहू, उसके बाद सब काम।
हमारा अगला दूल्हा बुलंदशहर से है, जिसको देख के लगता है कि पक्का उसकी शादी उसकी पसंद की लड़की से नहीं करवाई जा रही है। मतलब बाइक पे पीछे बंदे ने पकड़ भी रखा है कि कहीं भाग ना जाए। और हमारे प्रिय दूल्हे राजा शादी की जिम्मेदारियों से ज्यादा नोटों की माला के नीचे दबे हुए नजर आ रहे हैं।
लो चली मैं अपने देवर की बारात लेके।
अब भाई मीडिया वालों का बस चले तो वो डेड बॉडी से भी पूछ ले कैसा लग रहा है आपको, और इस बंदे की तो शादी थी।
बलराम, आज आपकी बारात जा रही है, आपने मतदान किया है, कैसा लग रहा है आपको?
वो ऑब्वियसली बढ़िया ही बोलेगा, घटिया बोलेगा तो तुम उसकी वीडियो नहीं चलाओगे, और वीडियो नहीं चलाओगे तो बेचारे की सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। मेरे को ऑनेस्टली लगता है ये चुनाव वाले दूल्हे अपनी शादी की डेट रिवर्स इंजीनियर करते होंगे कि मीडिया वालों से फ्री में कैमरा कवरेज मिल जाएगा। लड़की वालों को बोलेंगे कि देखो हमारा लड़का टीवी पे आ रहा है, फेमस हो गया, अब दो पहियों से इसका काम नहीं चलेगा।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
वैसे आपने नोटिस किया है कि हर इलेक्शन से पहले ये दूल्हे अकेले ही क्यों आ जाते हैं वोट देने? मतलब किसी दुल्हन की ऐसी स्टोरी क्यों नहीं चलती? Where are the brides? Is it because उनको तैयार होने में ज्यादा टाइम लग रहा है, या इलेक्शन कमीशन वाले दिन शगना पे एंट्री नहीं दे रहे, या फिर हो सकता है मे बी ये दूल्हे ही नकली हो।
इलेक्शन कमीशन की चाल हो कि अवेयरनेस कैंपेन के पैसे बचेंगे और बचे हुए पैसे अपनी जेब में।
बुद्धि बहुत तेज है तुम्हारी।
देखिए, देश का बच्चा बच्चा जानता है कि नेताओं की रैलियों में लोग भाड़े पे लाए जाते हैं, लेकिन जहां तक मेरी लिमिटेड समझ थी, मेरे को ऐसा लगता था कि जिस स्टेट में चुनाव होते हैं सिर्फ वहीं के लोगों को इस पावन अवसर का मौका मिलता है। लेकिन इस बार हवा आपके फेवरेट यूट्यूबर की तरह बदल गई और जाके हरियाणा पहुंच गई। जी हाँ, मोदी जी की यूपी में सहारनपुर की रैली में हरियाणा से लोगों को बुलाने की नौबत पड़ गई और वो भी 300 से ज्यादा बसेस भर के लोग बुलवाए दर्शन करवाने के लिए। I think वैसे हरियाणा की छवि थोड़ी खराब है, मतलब आमतौर पे वहां से लोगों को तभी बुलाया जाता है जब कोई लड़ाई झगड़े का मैटर हो, लेकिन मोदी जी ने ये ट्रेंड भी चेंज कर दिया। बाकी पार्टी सिर्फ बोलती है, बीजेपी करके दिखाती है।
सबका साथ, सबका विकास।
लेकिन मेरे को यूपी वालों के लिए बहुत बुरा लग रहा है यार, उनको दर्शन का अवसर क्यों नहीं मिला? मतलब वहां भी फुल बेरोजगारी है, अब बसेस भेजते लोग आ जाते हैं। और मोदी जी का powerful double engine steam engine में कब बदल गया पता ही नहीं चला। अब हुआ ये कि हरियाणा से बंदे तो बुला लिए गए, लेकिन बस वालों को उनका खर्चा और किराया नहीं मिला एंड उन्हें डीजल और टोल के पैसे खुद देने पड़े। 300 बसेस का टोटल 31 लाख से भी ज्यादा का घाटा। अब रैली के ऑर्गेनाइजर्स तो ऑफिशियली मना करेंगे ही कि उन्होंने नहीं किया, एंड माना कि प्राइवेट बस वाले अगर सड़क पे कोई उबासी भी लेता है तो उन्हें लगता है उन्हें रुकवाने के लिए कह रहा है, तो ऑब्वियसली उन्होंने खुद से तो ऐसा किया ही नहीं होगा कि बंदे भर के ले आए रैली में अपने आप ही। ऑब्वियसली किसी बीजेपी के नेता ने ये प्राइवेट बस वालों को कॉन्ट्रैक्ट दिया होगा और अब पेमेंट नहीं निकाल रहे। बेसिकली बीजेपी वालों ने बस वालों की ही टिकट काट दी। मेरी बस संचालकों से अनुरोध है कि आप अपनी आवाज ना उठाएं, क्योंकि अगर आपने अपनी आवाज उठाई तो हो सकता है कहीं आपको ही ना उठा लिया जाए। और वैसे भी दंगों में सबसे पहले बसें ही चपेट में आती हैं, और तुम तो हो भी प्राइवेट, कोई फूकेगा तो टैक्स पेयर्स का पैसा भी बर्बाद नहीं होगा। एंड बेटा तुम्हारा करियर तो वैसे ही खतरे में है, क्योंकि बीजेपी ने ऐलान कर दिया है कि
प्रयागराज में हवा में चलने वाली बस चलाएंगे रोड के ऊपर से।
अबे कोई बताएगा इसे, वो एयरबस प्लेन होता है, हवा में चलने वाली बस नहीं।
हवा में चलने वाली बस चलाएंगे।
I think hate speech का नाम बदल के पैशन प्रोजेक्ट रख देना चाहिए। और ऐसे ही यूपी में बीजेपी के एक एमएलए राघवेंद्र सिंह ने अपना पैशन प्रोजेक्ट पब्लिक से शेयर किया है कि अगर वो चुनाव जीतेंगे तो Muslims will switch from skull caps to tilak.
अब की अगर आप लोग विधायक बनबो, जैसा गोल टोपी दिखाई दे बंद हो गया, अगले बार मियाँ लोग तिलक लगाए के चलिए।
बिल्कुल बिल्कुल, अमृत काल का यही तो विजन है। मुस्लिम्स के तिलक ना लगाने की वजह से ही अब तक हम सुपर पावर नहीं बने। अभी देखना चुनाव के बाद पेट्रोल और डीजल अपने दाम खुद बढ़ाकर अपनी नाराजगी व्यक्त करेंगे। And by the way, Raghavendra Singh ने टेररिज्म का सोल्यूशन भी निकाल लिया है।
इन लोगों की सारी ताकतें मस्जिदों से मिलती। मस्जिदों में अगर सीसीटीवी कैमरा लगा दिया जाए,
क्या फायदा होगा सीसीटीवी कैमरा लगा के? यूपी में बिजली तो आती नहीं है। ओके, एक और सोल्यूशन भी है, क्यों ही बोला मैंने भी।
और मदरसों की मान्यता रद्द करके माननीय मंत्री जी के बेसिक शिक्षा स्कूलों में भेज दिया जाए, सारे आतंकवाद अपने आप समाप्त हो जाएंगे। इस देश में असली लोकतंत्र की स्थापना हो जाएगी।
मैं उसे लोकतंत्र नहीं जोकतंत्र कहते हैं जो तुम बना रहे हो। वैसे एक और पैशन प्रोजेक्ट अधूरा रह गया है, वो था विश्व हिंदू परिषद के लोगों का, जिनको एक्चुअली ताजमहल पे जाके हनुमान चालीसा पढ़ना था, बिकॉज शायद यही है वो न्यू नॉर्मल जिसकी सब बात करते हैं, so get used to it. अब वीएचपी वालों को हनुमान चालीसा इसलिए नहीं पढ़ना था क्योंकि उनको बहुत जोर से भक्ति आ रही थी। एक्चुअली उनके ये मास्टर प्लान का कॉन्टेक्स्ट था हिजाब के अगेंस्ट अपना प्रोटेस्ट रजिस्टर करवाना, पर पुलिस ने उन्हें डिटेन कर लिया, लेकिन खातिरदारी में उनसे थोड़ी चूक हो गई। मतलब उनको कॉन्फ्रेंस रूम में बिठा के पानी और चाय पकड़ा दी, लेकिन हिंदुस्तानी प्रथा के अकॉर्डिंग उनको बिस्कुट भुजिया नहीं दिए गए।
ये डिटेंशन कम ऑफसाइड ज़्यादा लग रही थी। और वीएचपी वालों ने भी ये ऑफसाइड के पूरे मज़े मारे। मतलब मॉरिशस नहीं तो महाबलेश्वर सही। मतलब उन्होंने अपना संगीत संध्या का कार्यक्रम पुलिस स्टेशन में ही शुरू कर दिया, जिसके बाद पुलिस वालों ने उनकी भक्ति देख के उन्हें छोड़ दिया। लेकिन शायद उन्होंने गुल्लू का प्रोग्राम नहीं देखा था तो उन्हें पता नहीं था कि
बजरंग बली से बड़ा भक्त हनुमान जी का कोई नहीं।
Hi guys, hope you like this episode. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे वो करें जो आपकी क्रश आपको नहीं करती। लाइक इस वीडियो को शेयर करें बिकॉज़ शेयरिंग इज़ केयरिंग, और कमेंट करके हमें वो चीज दे जो आपका बॉस आपसे अप्रेजल के टाइम पे सिर्फ़ टाइम पास के लिए लेता है। Feedback. My name is Manuj और आप देख रहे थे सबका कटेगा।